हर एक व्यक्ति का ये सवाल रेता है कि भक्ती करने वाला दुखी और पाप करने वाला सुखी क्यों रेता है आता है ना सब के मन में किसी पापी को देखो अराम से एश मोज कर रहा है लेकिन भक्त को देखो दुखी रो रहा है तो सुनिएगा महाराज भक्त के जीवन में दूसरों को देखने वालों को लगता है कि ये बहुत दुखी है लेकिन भक्त से जाकर पूछो न तो उसके मन में घूब आनन्द रहता है पापी सुखी है लेकिन उसके पास जाकर पूछो तो वो अंदर से बहुत दुखी है भक्त कभी दुखी नहीं रह सकता मैं ये नहीं कहती आप लोगों को कि भक्ती करोगे तो दुख खतम हो जाएंगे नहीं माराज भक्ती करोगे तो दुख आएंगे लेकिन भगवान अगर इतना सारा दुख होगा ना तो भगवान उस दुख को कम कर देंगे खतम कर देंगे ये नहीं है लेकिन उस दुख को कम जरूर कर देंगे